नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोग के अपने चैनल studywithrakeshsir में। उम्मीद है आप लोग की तैयारी बहुत बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। और जैसा कि आप लोग को बताते हैं हम कि जो आप लोग का पेपर का डेट आ चुका है, तो आप लोग की तैयारी भी बहुत बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो इसके बाद एक हम लोग प्री प्लान जो वीडियो है, कैसे हम टाइम को मैनेजमेंट करेंगे, कैसे हम एग्जाम में अच्छे से अच्छे स्कोर कर सकते हैं, उसके बारे में हम वीडियो जस्ट ये वीडियो अपलोड होने के बाद मैं तुरंत आपको अपलोड करूंगा और बताऊंगा कि किस हिसाब से आप तैयारी करेंगे तो प्रत्येक सब्जेक्ट में आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। एक बात दिमाग में बैठा लीजिएगा कि यदि एग्जाम में आपको अच्छा नंबर लाना है, अच्छा मार्क्स लाना है, तो कभी भी एक सब्जेक्ट को फोकस करके अपनी पढ़ाई आप मत कीजिए। यानी ऐसा नहीं होगी अगर जब आपको केवल physics अच्छा लग रहा है तो आप physics ही पढ़िए, मैथ अच्छा लग रहा है तो मैथ ही पढ़िए, क्योंकि अगर ये टॉपर बनना है और बेहतरीन नंबर लाना है तो सभी सब्जेक्ट में आपको बराबर मेहनत करने की जरूरत है, ठीक है ना। आज का ये, ये जो वीडियो है ये हमारे भौतिक विज्ञान का चौथा भाग है इस चैप्टर का, जिसमें हम महत्वपूर्ण इस चैप्टर के जो अंकिक प्रश्न है जिसे हम न्यूमेरिकल कहते हैं, न्यूमेरिकल लेकर आए हैं। और ये जो board exam 2023 है इंटरमीडिएट का, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को <coughs> सॉरी ध्यान से देखिएगा और इसमें जितने हम कंसेप्ट सिखाएंगे, न्यूमेरिकल तो आपको यहाँ पे चार ही दिखाई दे रहे हैं अभी, इसमें हम जितने कंसेप्ट दिखाएंगे इस कंसेप्ट के माध्यम से आप जो है दूसरे इस चैप्टर के जो भी न्यूमेरिकल हैं उसको हल करिएगा। इसका और जो इम्पोर्टेंट पार्ट होगा जिस न्यूमेरिकल का, वो मैं जरूर अपलोड करूंगा अपने चैनल पे। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास कीजिएगा, पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, इसको चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए बिना किसी देरी का हम वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि आपके सामने पहला प्रश्न दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे लिखा गया है कि दो प्रोटॉन है जिनके बीच की दूरी दिया है चार गुणे दस की घात माइनस पंद्रह मीटर, ठीक है ना। कह रहे कि इनके मध्य लगने वाला वैद्युत बल जो है, इनके मध्य लगने वाले वैद्युत बल का परिमाण और प्रकृति बताना हमको, याद रखिए इनके मध्य लगने वाले वैद्युत बल का परिमाण जो है और उनकी प्रकृति बताना है कैसा प्रकृति लगेगा। देखिए तो प्रकृति तो आपको मालूम होगा कि यदि दोनों प्रोटॉन ही है तो आप लोग को मालूम है कि यदि समान आवेश रहेगा तो वहां प्रतिकर्षण होगा, तो प्रकृति निकालने में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है। परिमाण निकालने के लिए हम कूलाम का नियम का यूज करते हैं, यानी कैसे बल का मान निकालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ से हमको निकालना क्या क्या है, न्यूमेरिकल हल करने से पहले आपको इस बात का ध्यान देना है कि जो दिया गया डाटा है इस डाटा में हमको क्या क्या चीज दिया है। देखिए पहला नंबर की यहीं से शुरू होता है कि दो प्रोटॉन है, तो प्रोटॉन है यानी इसका मतलब कि दोनों जो प्रोटॉन है उन पर जो उपस्थित आवेश से बराबर होगा, और प्रोटॉन पर उपस्थित आवेश आप लोग को मालूम है होता है एक दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम। और प्रोटॉन पर कैसा आवेश होता है, तो धन आवेश होता है। तो दोनों आवेशों का मान हमको मालूम हो गया। ये मान कहाँ दिया है, कहीं नहीं दिया, हमको बस लिख दिया कि हाँ ये प्रोटॉन है, तो आपको समझ जाना है कि ये प्रोटॉन धनावेशित होता है और इस पर इतना आवेश होता है, ठीक है ना। उसके बाद कह रहा है कि इनके बीच की दूरी दिया है हमको, आर का मान दिया है, तो यहाँ पे आर का मान दिया है आपका चार गुणे दस की घात माइनस का पंद्रह मीटर।
अब आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे ये पूछ रहा है कि इनके बीच में कितना बल लगेगा, बल का मान आपसे पूछ रहा है। तो बल के लिए एक ही सूत्र होता है, जब ऐसा कंडीशन हो कि दो आवेश हमारे पास मौजूद हो और एक उनके बीच की दूरी मालूम हो, तो बल के लिए हम सूत्र का प्रयोग करेंगे F is equal to one by four pi epsilon naught K Q one Q two बटा में आर का स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे क्या चीज आपको नहीं मालूम है, सब कुछ दिया है। One by four pi epsilon zero का मान आपको मालूम है, इसका मान होता है नौ गुणे दस की घात नौ। क्यू वन और क्यू टू दोनों का मान बराबर होगा क्योंकि दोनों प्रोटॉन ही है, तो ये हो जाएगा एक दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस का उन्नीस। आर बीच की जो दूरी है दोनों प्रोटॉनों की वो भी हमको दिया है, बीच की दूरी है आपका चार गुणे दस की घात माइनस का पंद्रह मीटर। सब कुछ यहाँ पे रखिए और आप आसानी से बल का मान निकाल सकते हैं। इसका मान याद रखिएगा, पूरा इसको जब हल कर किया जाता है तो इसका मान हो जाता है नौ गुणे दस की घात नौ, ठीक है ना। और क्यू वन क्यू टू और आर का मान आपको दिया है, जितना भी उत्तर आएगा आप लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। कैलकुलेशन बहुत ईजी होता है ऐसे सवालों का, तो इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। जितना आएगा टोटल गुणा कराने के बाद आप उसका मात्रक न्यूटन जरूर लिखिएगा, क्योंकि बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। तो उम्मीद है यहाँ से आप सवाल लगा सकते हैं। बस न्यूमेरिकल को समझना है कि इसको कैलकुलेट कैसे करना है, ठीक है ना। और देखिए अगर जो थ्योरी में आप भरसक प्रयास करेंगे कितना भी अच्छा से अच्छा चीज लिखा जाए तो थोड़ा सा भी यदि फॉल्ट होता है उसमें नंबर काट दिया जाता है। लेकिन एक बात दिमाग में ये बैठाइएगा, यदि न्यूमेरिकल आपका सही होता है तो 0.01 नंबर भी नहीं काटा जाता है, यानी आपको कंप्लीट नंबर दे दिया जाएगा। तो भरसक एग्जाम में भी ये प्रयास कीजिए कि यदि एक थ्योरी दिया है और अथवा करके न्यूमेरिकल दिया है तो भरसक प्रयास कीजिए कि न्यूमेरिकल को हल किया जाए, क्योंकि न्यूमेरिकल हल करने से क्या होगा, एक तो आपका समय का बचत होता है और दूसरा ये होगा कि आपका जो नंबर बनेगा, ये आपका जो स्कोर बनेगा वो बहुत बेहतरीन बनेगा, ठीक है ना। इस प्रकार ऐसे सवालों को हम लगा सकते हैं। आइए देखते हैं दूसरा सवाल। इसको हम संक्षिप्त रूप में यहाँ पे लिखे हैं। ये सवाल कैसा है इसको हम सुना दे रहे हैं, आपको बता दे रहे हैं। देखिए कह रहा है कि दो अल्फा कण है, ये एक अल्फा कण ये है और एक अल्फा कण ये है। इन दोनों अल्फा कणों के बीच की दूरी दिया है जीरो दशमलव वन एंगस्ट्राम। फिर दूसरा कंडीशन कह रहा है कि इनका वैद्युत बल तथा गुरुत्वाकर्षण बल का जो रेशियो है, आपसे अनुपात पूछ रहा है कि वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल का अनुपात आप कैसे निकालेंगे, ठीक है ना। देखिए करना यह है आपको कि सबसे पहले तो आपको वैद्युत बल का सूत्र मालूम होना चाहिए, उसके बाद गुरुत्वाकर्षण बल का सूत्र मालूम होना चाहिए और किस हिसाब से ये सूत्र लगाया जाता है। आइए इसको हल करते हैं। देखिए आपको वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल का सूत्र निकालने के लिए सबसे पहले तो ये समझिए कि वैद्युत बल के लिए क्या चाहिए और गुरुत्वाकर्षण बल के लिए क्या चाहिए। वैद्युत बल के लिए हमको चाहिए दोनों आवेश Q1 और Q2, चूंकि दोनों का जो मान है दोनों अल्फा कण ही है और अल्फा कण पर उपस्थित आवेश रट जाइए आप लोग तोता जैसे कि तीन दशमलव दो गुणे दस घात माइनस उन्नीस होता है, यानी इलेक्ट्रॉनों के दोगुना आवेश के बराबर अल्फा कण पर आवेश होता है। तो Q1 और Q2 का जो मान हो जाएगा वो हो जाएगा आपका तीन दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस का उन्नीस कूलाम।
ये तो हो गया अल्फा कण पर उपस्थित आवेश। बीच की दूरी दिया है आपको 0.1 एंगस्ट्राम। जब ऐसे रेशियो वाला सवाल पूछता है ना तो दिमाग में एक बात बैठाइए कि इसमें दूरी का कोई महत्व नहीं होता है। अगर जब दोनों का हम रेशियो निकालेंगे तो दूरी दूरी से कट जाता है, तो टेंशन नहीं लेने वाली बात नहीं है। अगर इसको आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। आइए इसको चेंज कर दे रहा हूँ। यदि आर का मान निकालेंगे, आर का मान दिया है जीरो दशमलव वन एंगस्ट्राम, इसको यदि हम मीटर में चेंज करना चाहते हैं तो एक एंगस्ट्राम बराबर होता है दस की घात माइनस दस मीटर। तो इसको यदि चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा आपका zero point one into ten to power minus का टेन मीटर। ये आपका मीटर में चेंज होगा। इसको थोड़ा सही से हल कर सकते हैं। आर बराबर हो जाएगा, देखिए पॉइंट है, पॉइंट यदि बाएं जाता है, ध्यान से समझिएगा, पॉइंट यदि बाएं जाता है तो याद रखना है घात बढ़ता है, यानी देखिए बाएं जाएगा तो बढ़ेगा, एक बात दिमाग में बैठाइए, यानी इस साइड में आएगा तो बढ़ेगा, कंफर्म है कि दाएं जाएगा तो ये घात क्या होगा, घटेगा। जब घात इधर घटेगा 1.0 कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका दस ही घात माइनस का ग्यारह मीटर। ये बीच की दूरी निकल जाएगी, बीच की दूरी हमारी हो गई आर बराबर दस ही घात माइनस का ग्यारह मीटर। आवेश का मान मालूम हो गया तो यहाँ से काफी हो गया, यानी इतना चीज से हम वैद्युत बल निकाल सकते हैं। अब गुरुत्वाकर्षण बल कैसे निकालेंगे, तो गुरुत्वाकर्षण बल निकालने के लिए हमको क्या क्या चाहिए, तो गुरुत्वाकर्षण बल निकालने के लिए हमको दोनों का द्रव्यमान चाहिए। अल्फा कणों का जो द्रव्यमान होता है एम वन और एम टू दोनों बराबर होगा क्योंकि दोनों अल्फा कण है, और इसका द्रव्यमान होता है आपका अल्फा कण का छह दशमलव छह गुणे दस ही हाथ माइनस का सत्ताईस किलोग्राम, ठीक है ना। और बीच की दूरी यहाँ भी चाहिए तो बीच की दूरी उतना ही होगी कि क्योंकि ये दूरी हम निकाल चुके हैं मीटर में, ये हो जाएगा आपका दस ही हाथ माइनस का ग्यारह मीटर। अब इसको कैसे हल करेंगे, आइए ऊपर वाला जो क्वेश्चन है इसको हम मिटा दे रहे हैं। यदि आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, ऊपर वाले क्वेश्चन का। चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को मिटाते हैं। तो यहां से करना ये है आपको, चलिए देखिए सबसे पहले हम लोग को ये मालूम हो गया कि क्या-क्या चीज दिया है इस सवाल में। देखिए हम लोग निकाल चुके हैं कि अल्फा कण पर कितना आवेश होता है, तीन दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस का उन्नीस। उसके बाद अल्फा कण का द्रव्यमान हम लोग निकाल चुके हैं कि अल्फा कण का जो द्रव्यमान होता है वो होता है छह दशमलव छह गुणे दस की घात सत्ताईस। तो सबसे पहले दोनों बलों का एक समीकरण बनाइए। जैसे हम सबसे पहले हम वैद्युत बल निकाल रहे हैं तो वैद्युत बल निकालेंगे तो F G is equal to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका जी, सॉरी वैद्युत बल निकालिए पहले, एफ ई का मान निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपका one by four pi epsilon zero K Q one Q two बटा में आर का स्क्वायर, ठीक है। इसको मान लीजिए समीकरण नंबर एक का। अगर जो गुरुत्वाकर्षण बल निकालते हैं तो एफ जी is equal to हो जाएगा G M one M two बटा में आर का स्क्वायर, ये हो जाएगा समीकरण नंबर दो। अब दोनों का आप रेशियो निकालिए, दोनों का यदि रेशियो निकालते हैं तो क्या होगा, ये होगा एफ ई और बाई एफ जी।
तो ये हो जाएगा, इसको हल कीजिए पहले, one by four pi epsilon zero K, ये हो जाएगा Q one Q two by R का स्क्वायर, और इससे जब भाग देंगे तो आर का स्क्वायर ऊपर चला जाएगा और नीचे क्या बचेगा आपका, बचेगा G M one M two. अब देखिए आर के स्क्वायर से आर का स्क्वायर कैंसिल, इसीलिए बोल रहे थे कि दूरी से कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि जब अनुपात हम निकालते हैं तो कट जाता है। अब ध्यान से समझिए, जो भी मान यहाँ पर दिया है वो सब मान आपको मालूम है। क्यू वन और क्यू टू का मान मालूम है आपको तीन दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस उन्नीस। जी का मान जो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक होता है, इसका मान फिक्स होता है, ये मान कभी चेंज नहीं होता, ये होता है छह दशमलव छह सात गुणे दस की घात माइनस का ग्यारह, याद रखिएगा। <clears throat> देखिए जी का मान फिक्स हो गया, जी का मान एम वन एम टू का मान आपको इतना रखना है। One by four pi epsilon zero का मान पिछले सवाल में बताए थे कि इसका मान होता है नौ गुणे दस की घात नौ। क्यू वन और क्यू टू का भी मान दे दिया है आपको तीन दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस उन्नीस। तो पूरा का पूरा मान हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं और जब इसको रख देंगे तो आप रेशियो निकाल सकते हैं कि वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल का जो अनुपात है वो कितना आएगा, ठीक है ना। तो उम्मीद है आप लोग यहाँ से सवाल को लगा सकते हैं। कैलकुलेशन है बस, बस जितना मान आपको यहाँ दिए हैं वहां रख करके आप सवाल को आसानी से हल कर सकते हैं, ठीक है ना। चलते हैं अगले सवाल पे। तो अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है। अगला सवाल ये कह रहा है कि इनके बीच जो लगने वाला दो प्रोटॉन है, यहाँ पे देखिए दो प्रोटॉन है, इनके बीच की दूरी आर है जो हमको दिया नहीं है, यही आर यहाँ से आपको निकालना है, ठीक है ना। ये आर का मान आपको यहाँ से निकालना है, लेकिन एक कंडीशन दिया है, कंडीशन ये दिया है कि इन प्रोटॉनों के मध्य जो लगने वाला वैद्युत बल है वह इन प्रोटॉनों के भार के बराबर है। ध्यान से समझिए, इन प्रोटॉनों के मध्य लगने वाला वैद्युत बल यदि प्रोटॉनों के भार के बराबर हो तो इनके बीच की दूरी कितनी होगी। देखो कैसे करना है, तो सबसे पहले हम प्रोटॉन का भार ही निकाल लेते हैं। तो भार का सूत्र होता है W बराबर एम जी, आप लोग को मालूम होगा, ये भार ही इसके बल के बराबर होगा। तो यहाँ से हम इसको F के बराबर डायरेक्ट कर दे रहे हैं। M का मान होता है एक दशमलव छह सात गुणे दस की घात माइनस का सत्ताईस, जी का मान आप नौ दशमलव आठ या दस रख सकते हैं। तो ये प्रोटॉन का जो भार है इतना निकल गया, और यही कह रहा है शर्त में, सवाल में दिया है कि प्रोटॉन का ये जो भार है ये वैद्युत बल के बराबर हो रहा है। तो उस स्थिति में आपको आर का मान निकालना है। अब आर का मान निकालना है तो आपको कूलाम का नियम का यूज करना पड़ेगा। सबसे पहले आप बल निकाल लिए, कितना न्यूटन का बल लग रहा है। अब कूलाम का नियम का यूज कीजिए। कूलाम का नियम होता है F is equal to one by four pi epsilon zero K Q one Q two बटा में आर का स्क्वायर। देखिए ये वाला मान तो हम निकाल चुके हैं, क्योंकि ये बोल रहा है कि इनके मध्य लगने वाला जो गुरुत्वाकर्षण सॉरी वैद्युत बल है उनके भार के बराबर है, तो हम भार निकाल चुके हैं। इसका मान आप यहाँ पे रख दीजिए। चलिए तो यहाँ पे रखेंगे तो ये हो जाएगा आपका एक दशमलव छह सात गुणे दस की घात माइनस का सत्ताईस, जी का मान नौ दशमलव आठ था। अब देखिए इसको हल करेंगे तो ये आ जाएगा आपका नौ गुणे दस की घात नौ, नौ। Q one Q two proton का आवेश बराबर होता है, आप लोग को मालूम है एक दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस उन्नीस। दो बार गुणा कराने से अच्छा है इसका स्क्वायर कर दीजिए आप, और बीच की दूरी हो गया आपका आर का स्क्वायर, सॉरी ये हो जाएगा आपका आर का स्क्वायर। अब ये वाली दूरी <clears throat> ये वाली दूरी हमको निकालना है, आर स्क्वायर आप इस साइड में कर सकते हैं, ये हो जाएगा आर का स्क्वायर इजकल टू नौ गुणे दस ही हाथ नौ, इसको हल कर दीजिए one point six into ten to power minus का नाइनटीन का होल स्क्वायर, और भाग दे देंगे हम इस साइड से, इससे भाग देंगे, जब ये यहाँ पे जाएगा तो इससे भाग दे देंगे तो ये हो जाएगा आपका एक दशमलव छः सात गुणे दस ही हाथ माइनस का सत्ताईस, और ये हो जाएगा आपका नौ दशमलव आठ। अब यहाँ से हल करके आप बीच की दूरी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। इस प्रकार ऐसे सवालों को हम आसानी से हल कर सकते हैं। तीन नंबर के ऐसे सवाल आते हैं लगभग, इतना अगर जो लंबा रहेगा तो आपको तीन नंबर दे दिया जाएगा, ठीक है ना। अगला सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है कि सेवन एन फोर्टीन, यानी याद रखिए नाइट्रोजन का प्रतीक होता है एन, इसका सात ये नीचे वाला हिस्सा परमाणु क्रमांक कहलाता है, ऊपर वाला हिस्सा को परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या कहा जाता है। कह रहा है कि नाभिक पर कितना आवेश उपस्थित होगा। देखिए सबसे पहला बात कि आप लोग को मालूम होगा कि किसी भी परमाणु के नाभिक पर धनावेश उपस्थित होता है, और धनावेश किसके कारण उपस्थित होता है, तो प्रोटॉनों के कारण उपस्थित होता है, क्योंकि नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों उपस्थित होते हैं। अब कह रहा है कि नाभिक पर ही आवेश बताना हमको, यदि पूछ देता कि पूरे परमाणु पर कितना आवेश होता तो आप कह देते कि उदासीन होता है। क्यों? क्योंकि किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्या बराबर होती है, ठीक है। आप सिर्फ नाभिक पर पूछ रहा है तो बताइए अगर जो सात इसका परमाणु क्रमांक है तो परमाणु क्रमांक क्या होता है? परमाणु क्रमांक होता है इलेक्ट्रॉनों या प्रोटॉनों की संख्या। इसका मतलब कि इस पूरे नाभिक के अंदर जो है, इसके नाइट्रोजन के नाभिक के अंदर प्रोटॉनों की संख्या सात हो गई, यानी एन का मान हो गया आपका कितना, सात। जब एन का मान आपको मालूम हो गया तो आप क्यू निकाल सकते हैं यहाँ से, क्यू निकाल देंगे तो क्यू बराबर क्या होता है, एन ही होता है। एन का मान हो जाएगा सात, ई का मान हो जाएगा एक दशमलव छह गुणे दस हाथ माइनस का उन्नीस। अब इसको हल कर दीजिए, इतना कुलाम हो जाएगा कौन सा आवेश, धन आवेश, ठीक है ना। यहाँ से आप इसको कैलकुलेट करके हल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए आप लोग का अपना channel studywithrakeshsir.